TVS Ronin कैसी है टीवीएस की रोनिन बाइक, फीचर्स और कीमत के साथ जाने सब कुछ। भारतीय दोपहिया वाहन निर्माता टीवीएस की ओर से प्रीमियम बाइक सेगमेंट में रोनिन को ऑफर किया जाता है। हम इस खबर में आपको बता रहे हैं कि टीवीएस की रोनिन बाइक में क्या खूबियां और कमियां हैं, साथ ही इस बाइक को खरीदना आपके लिए बेहतर होगा या नहीं, इसकी जानकारी भी हम इस खबर में आपको दे रहे हैं। प्रीमियम सेगमेंट में उन बाइक्स को ज़्यादा पसंद किया जाता है जो देखने में तो आकर्षक हो, साथ ही इंजन भी काफ़ी दमदार हो। इसके साथ ही अगर बाइक में फीचर्स भी मिल जाएं तो फिर वह और बेहतर डील साबित होती है। TVS Ronin की बात करें तो इस बाइक को काफ़ी अच्छे तरीके से बनाया गया है। छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखते हुए इसे एक बेहतरीन बाइक बनाने की कोशिश की गई है। बाइक को सुपर बाइक का लुक देने के लिए अपसाइड डाउन फॉक्स को गोल्डन कलर में दिया गया है, जो बाइक को अच्छा लुक देते हैं। इसके अलावा बाइक में पूरी तरह से एलईडी लाइट्स का उपयोग किया गया है। इसमें हेडलाइट के अंदर टीवीएस ने टी शेप डीआरएल दी है, जो इसे लुक्स में दूसरी बाइक से अलग बनाती है। लेकिन ओवरऑल डिज़ाइन में यह बाइक दूसरी कंपनियों की कुछ बाइक से प्रेरित लगती है। बाइक देखने में भारी लगती है, जिस कारण सीट थोड़ी छोटी नजर आती है, लेकिन उतनी ही आरामदायक भी है। बाइक का कलर, सीट का कलर इसे और बेहतरीन लुक देते हैं। टीवीएस ने रोनिन को 2040 mm लंबा बनाया है। इसकी चौड़ाई को भी 805 mm रखा है। 1170 mm हाइट और व्हीलबेस को तेरह सौ सत्तावन mm रखा है। इसकी ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ इक्यासी mm है और इसका Kerb Weight एक सौ उनसठ किलोग्राम है। बाइक में 14 लीटर का पेट्रोल टैंक दिया है। TVS Ronin एक प्रीमियम सेगमेंट बाइक के तौर पर ऑफर की जाती है। इसमें कंपनी की ओर से 225.9 cc का single cylinder four stroke four valve oil cooled engine दिया गया है। इस इंजन से बाइक को 20.4 PS की पावर के साथ 19.93 न्यूटन मीटर का Torque मिलता है। बाइक में कुल पाँच गियर के साथ फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम दिया गया है। इसके अलावा इसमें असिस्ट और स्लिपर क्लच दिया गया है। बाइक में ब्रेक लीवर और क्लच लीवर को भी एडजस्ट किया जा सकता है। टीवीएस की ओर से रोनिन में सेफ्टी के लिए आगे और पीछे दोनों ही पहियों पर डिस्क ब्रेक दिए हैं। आगे की ओर 300 mm और पीछे 240 mm का डिस्क ब्रेक दिया गया है। इसके अलावा इसे सिंगल और ड्यूल चैनल एबीएस के साथ ऑफर किया जाता है। वहीं बारिश में चलाने के लिए रेन मोड और सामान्य सड़कों पर चलाने के लिए अर्बन मोड दिया गया है। बाइक के दोनों टायर ट्यूबलेस हैं। बाइक में खूबियों की बात करें तो इसमें पूरी तरह से एलईडी लाइट्स का सेटअप मिलता है। लाइट का थ्रो रात में काफ़ी अच्छा है। हज़ार्ड लाइट्स के लिए अलग से आफ्टर मार्केट सेटिंग करवाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बाइक में ही इनबिल्ट ऑप्शन मिलता है।
बारिश के समय बेहतर ग्रिप के लिए रेन मोड मिलता है। बाइक का इंजन काफ़ी ताकतवर है, जिसे पूरी तरह रुकी हुई बाइक को चलाते समय महसूस किया जा सकता है। खराब रास्तों पर काफ़ी अच्छे से बाइक चलती है और ट्रैफिक में भी भारी होने के बाद भी इसे आसानी से हैंडल किया जा सकता है। स्पीडोमीटर में कई फीचर्स मिलते हैं, जिनमें Bluetooth connectivity, distance to empty, gear position, service reminder, ABS mode, low fuel warning, voice assist, incoming call alert, SMS alert जैसे कई फीचर्स मिलते हैं, जो राइडिंग को आसान बनाते हैं। टीवीएस की ओर से Ronin को कुल तीन वेरिएंट में ऑफर किया जाता है। इनमें DS, TD और SS हैं। SS बेस वेरिएंट है, जबकि DS मिड और टॉप वेरिएंट के तौर पर TD को ऑफर किया जाता है। बाइक की एक्स शोरूम कीमत एक दशमलव चार नौ लाख रुपए से शुरू हो जाती है और इसके टॉप वेरिएंट की कीमत एक दशमलव छः नौ लाख रुपए तक जाती है। अगर आप एक दमदार इंजन वाली बाइक के साथ बेहतर फीचर्स और सेफ्टी के लिए बाइक खरीदना चाहते हैं, अगर आप 150 से 200 किलोमीटर की राइड करने के लिए बाइक चाहते हैं, अगर आपको ऐसी बाइक चाहिए जो स्पोर्ट्स बाइक जैसी ताकत, क्रूजर जैसा आराम दे, तो इस बाइक को खरीदना आपके लिए बेहतर रहेगा। लेकिन अगर आप ज़्यादा भारी बाइक नहीं चाहते, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की पोजीशन आपको सही नहीं लगती और अगर पाँच गियर से ज़्यादा यानी छठे गियर की ज़रूरत महसूस होती है तो आप दूसरी बाइक्स में से किसी एक को चुन सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें।